BJP प्रदेश अध्यक्ष Arun Sao ने कई मुद्दों को लेकर Congress को आड़े हाथों लिया। उन्होंने BJP नेताओं पर हुए एफआईआर को लेकर कहा कि राज्य में लोकतंत्र की हत्या हो रही है, अपराध बढ़ रहे हैं, आंदोलन करने वालों पर एफआईआर हो रही है, लेकिन हम जनहित के मुद्दों पर लड़ते रहेंगे। वहीं मरकाम पर पलटवार करते हुए कहा कि संतों को यात्रा निकालकर अपनी बातें रखने का अधिकार है। Congress के अधिवेशन पर साव ने तंज कसते हुए कहा कि 2018 में भी बड़े नेता आए थे, उस समय 36 वादे किए गए, उन्हें घोषणा पत्र का हिसाब देना चाहिए।
राज्य में लगातार लोकतंत्र की हत्या हो रही है। सरकार डरी हुई है। एक तरफ जहां टारगेट किलिंग हो रहा है, chhattisgarh में कानून व्यवस्था की स्थिति पूरी तरह से चौपट हो रहा है, राज्य अपराध का गढ़ बन गया है और ऐसे में जब लोकतांत्रिक तरीके से पार्टी के कार्यकर्ताओं ने आंदोलन किया तो एफआईआर करके फिर से लोकतंत्र की हत्या की गई है। ये सरकार डरी हुई है, ये कायरतापूर्ण कार्यवाही है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता न डरेंगे न झुकेंगे और chhattisgarh के ढाई करोड़ जनता के हित की लड़ाई लगातार हम लड़ते रहेंगे। देखिए, वो साधु संतों की अपनी यात्रा है और मोहन मरकाम जी जिस प्रकार से आज chhattisgarh में खुलेआम धर्मांतरण हो रहा है, जिस प्रकार से अपराध बढ़ रहा है और उस पर आपकी सरकार क्या कर रही है ये आपको बताना चाहिए। 2018 में भी Congress के सभी बड़े नेता आए थे, chhattisgarh के ढाई करोड़ जनता से बड़े-बड़े वायदे किए थे, 36 वायदे किए थे। ये अवसर है उन 36 वादों का हिसाब देने का। जब बड़े नेता आ रहे हैं तो chhattisgarh की जनता को वो उन जन घोषणा पत्र के वादों का हिसाब देना चाहिए कि सवा लाख रुपए एक एक बेरोजगार का बेरोजगारी भत्ता बंद देना है, शराबबंदी का वादा है, राज्य के अधिकारी कर्मचारियों से जो बड़े-बड़े वादे हुए हैं, चाहे संविदा कर्मचारियों के हैं, दैनिक वेतन भोगी कर्मचारी के हैं, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के हैं, पंचायत सचिवों के हैं, गरीबों का आवास देने का वादा था, कितने गरीबों का आवास इन 4 वर्षों में दिया है। जब Congress का अधिवेशन हो रहा है, Congress के बड़े नेता आ रहे हैं, तो chhattisgarh के जनता से जो वायदे किए थे 2018 में उसका हिसाब देना चाहिए Congress के नेताओं को।